दुनिया रंग बिरंगी रे बाबा, दुनिया रंग बिरंगी। एक <laughs> एक राष्ट्रपति हैं अपने देश के शीर्ष नेता हैं, पिछले कई दशकों से अपने देश पर राज कर रहे हैं और वर्तमान में उनका देश जो है वो युद्ध की विभीषिका से जूझ रहा है। तो जो नेता हैं वो राष्ट्रपति के पद पर आसीन हैं। वो पांचवी बार जो है इस पद पर आसीन हुए हैं और 2034 तक जो है वो राष्ट्रपति बने रह सकते हैं। उनका देश जो है वो युद्ध में जो है झोंका हुआ है और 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 जो है वो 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 क्या कह रहे हैं वो? वो नेता जो है वो खबरों में है क्योंकि उन्होंने कोई नई सलाह दी है अपने नागरिकों को, है ना? वो जो राष्ट्रपति हैं, उनका नाम है व्लादिमीर पुतिन, जो रूस के नेता हैं, रूस के राष्ट्रपति हैं और अभी हाल में इसी साल जो है चुनाव में जो है दोबारा चुन के आए हैं। तो और जो संविधान में इन्होंने बदलाव किया है उसके अनुसार जो है दो हज़ार चौंतीस या छत्तीस तक जो है ये राष्ट्रपति रह सकते हैं, है ना? इलेक्शन अगर जीतते रहे तो, और जीतेंगे क्यों नहीं? सवाल ये उठता है कि पुतिन जो है अभी फिर से जो है पूरी खबरों में है और इस बार युद्ध से जुड़े खबरों में नहीं है। पुतिन ने अपने देश के लोगों को जो है सलाह दी है कि आप मान लीजिए बहुत ज़्यादा बिजी हैं अपने काम में, है ना? आप ऑफिस में हैं, आप कहीं भी जो भी कुछ काम कर रहे हैं, दुकान धंधा कर रहे हैं, है ना? तो थोड़ा समय निकालिए, जैसे आप लंच ब्रेक लेते होंगे, खाने के लिए कुछ समय निकालते होंगे, तो खाने के साथ साथ कुछ दूसरा भी खाइए, है ना? वो ये कह रहे हैं कि अपने नागरिकों को कि आप खाने के साथ साथ जो है अपने जो पार्टनर है उसके साथ लपड़ झपड़ भी कर लीजिए, उसके साथ संभोग भी कर लीजिए, है ना? और जो है इससे होगा ये कि जो है आप माने जो है वो अपनी अपना जो परिवार है बढ़ा पाएँगे, है ना? आप जो है देश में जो है बच्चों की ज़रूरत है, बच्चे यहाँ कम पैदा हो रहे हैं, तो जो भी आप जितना भी बिजी हो लेकिन जो लंच ब्रेक होता है, जो कॉफ़ी ब्रेक होता है, उसमें थोड़ा और समय निकालिए और अपने पार्टनर के साथ जो है लपड़ झपड़ कर लीजिए, जिससे कि जो है आपकी पार्टनर जो है वो प्रेग्नेंट हो जाए और प्रेग्नेंट हो जाए तो फिर नौ महीने बाद जो है फिर रूस की आबादी बढ़ जाएगी। तो ये जो है वो सलाह दे रहे हैं राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, निन्यानवे से मेरे ख्याल से इस पद पर हैं और जब से रूस जो है सोवियत यूनियन से आज़ाद हुआ है तो मेरे ख्याल से पहले जो राष्ट्रपति थे बोरिस येल्सिन, और बोरिस येल्सिन के जाने के बाद में जो है राष्ट्रपति बने हैं पुतिन, जो आज तक जो है चल रहा है मामला। और अभी जो है उनका देश जो है युद्ध की विभीषिका झेल रहा है। और आपको ये भी जानना होगा कि पुतिन ने अभी एक नया आदेश जारी किया है कि जो रूसी सेना का जो स्ट्रेंथ है, यानी रूसी सेना में जो आदमियों की संख्या है, उसमें बढ़ोतरी की उन्होंने उन्होंने आदेश दिया है और एक लाख अस्सी हजार और सैनिक जो हैं वो जुड़ेंगे रूसी सेना में। क्योंकि लड़ाई जो है वो चल रही है, लड़ाई जो है उसमें और लोगों की ज़रूरत पड़ रही है है ना? उनके लोग मारे ही जा रहे होंगे तो बात इसमें कोई छुपी बात है नहीं। और इसके इतर जो है देश में और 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 सुरक्षा में जो है वो ज़्यादा लोगों की, ज़्यादा पुरुषों की ज़रूरत है। तो ये उनका कहना है। अब इसमें देखिए, इसमें जो है इसको कई तरीके से जो है समझा जा सकता है। एक तो ये कि आप मज़ाक उड़ा सकते हैं कि भाई एक देश का राष्ट्रपति जो जिनका देश जो है वो युद्ध में झुका हुआ है, वो उस उस देश का राष्ट्रपति ऐसी बात क्यों कर रहा है है ना? ये तो बड़ी अजीबोगरीब बात है कि आप अपने नागरिकों को कहें कि भाई आप लंच ब्रेक के नाम से निकलें और अपने पार्टनर के साथ जो है वो जो है उस पर आप, उस पर हावी हो जाएँ और उसके बाद में जो उसको प्रेग्नेंट करने के बारे में सोचें। ये बड़ी अजीब सी बात है है ना? कोई राष्ट्रपति इस तरह की सलाह क्यों देगा, है ना? तो ये आपको समझना होगा कि जो जो विकसित देश हैं, जो गोरे देश हैं, या वैसे देश जो किसी भी तरह से अमेरिकी बाजारवाद के प्रभाव में रहे हैं और रशिया रशिया भी रहा है, वैसे देश जो किसी भी तरह के अमेरिकी बाजारवाद के प्रभाव में रहे हैं, वहाँ सब जगह जो है आबादी का संकट पैदा हो गया है है ना? सब जगह जो है आबादी का संकट पैदा हो गया है। रूस के साथ ज़्यादा समस्या ये हो गई है कि रूस के पास बहुत बड़ी ज़मीन है और उस ज़मीन में जो है वो कई प्रकार की जो है समस्याएँ भी हैं। मतलब उनके पास संसाधन तो बहुत हैं, लेकिन जो है रूस इतनी बड़ी ज़मीन है और सोवियत यूनियन टूटने के बाद में जो है जो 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 मैंने कई सालों तक जो एक अनिश्चितता का माहौल रहा, उससे जो है आबादी बहुत तेज़ी से गिरी है और परिवार बनाने की जो रुझान है वो काफ़ी तेज़ी से गिरा है। इसके बाद जो है जब दोबारा स्थिरता लौटने लगी तो निर्भरता बढ़ी यूरोप पर, जो अमेरिकी बाजारवाद के पंजे में था, और निर्भरता बढ़ी अमेरिका पर, तो वो भी अमेरिकी बाजारवाद के पंजे में था। तो हुआ ये कि जब स्थिरता वापस लौटने लगी तो लोग शादी कम करते थे और जो है वो आ, मतलब ज़िंदगी के मज़े लूटने के ज़्यादा उनको प्रवृत्ति रहती थी, है ना? और जो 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 अच्छी तरह क्वालिफाइड था, जिसके पास काम था, जो समझता था कि हाँ मैं पैसे जो है मार्केट से पैसे मुझे मिल सकते हैं मेरे काम के लिए, मेरे बिज़नेस के लिए, तो वो जो है रूस को छोड़ करके चला जाता था यूरोप में या अमेरिका में। तो इस कारण से जो है जो ब्रेन ड्रेन जो भारत में जो मशहूर है ब्रेन ड्रेन कि यहाँ के पढ़े लिखे लोग जो है वो विदेश जाकर के बस जाते हैं, या अभी भी जो है ऐसी बातें आ रही है कि कई सारे जो लखपति और करोड़पति लोग हैं वो लोग भारत छोड़ करके जाकर दूसरे देश में बस जा रहे हैं। तो ये लगता है कि वहाँ पर आबादी कम है, वहाँ पर जो है दूर दूर लोग रह सकते हैं, आबादी का घनत्व तो कम है, यानी कि एक मोहल्ले में जो है आपको 25 से 30 लोग मिलेंगे और पर स्क्वायर किलोमीटर जो है आबादी का घनत्व जो है वो कम है। तो वहाँ पर जीने खाने सांस लेने के लिए, घूमने फिरने के लिए, अपना गार्डन बनाने के लिए जो है आपके पास जगह है। वही काम वही काम जो है भारत में या ऐसे जो म्यांमार में, वियतनाम में आप नहीं कर सकते, थाईलैंड में नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे आबादी का घनत्व तो बहुत ज़्यादा है, है ना? घनी आबादी है, मतलब कि एक ही एक स्क्वायर किलोमीटर में जो है बहुत ज़्यादा संख्या में लोग रह रहे हैं और इसलिए जो है वो अपार्टमेंट में, फ्लैट में रहते हैं, वो ऊँची से वो वो, वो फ्लैट जो है वो ऊँचे के ऊँचे होते जा रहे हैं और वहाँ पर कई बार पानी नहीं चढ़ता है, कई बार जो है वहाँ गर्मी ज़्यादा लगती है, कई बार जो है अन्य तरह की समस्याएँ आ जाती हैं, है ना? तो ये जो है इस कारण से जो है यूरोप और और, और अमेरिका में जो है रूस में से पलायन हुआ। जब तक कि रूस के अच्छे संबंध थे, जब तक कि रूस और बाकी जो पश्चिमी देश जो है वो आपस में व्यापार करते थे, तो ये चलता था वहाँ पर। तो इस कारण से जो है पुतिन काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं, काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं, निन्यानवे के समय से, और उन्होंने इसीलिए जो है अपने देश में समलैंगिकता को लेकर के भारी उन्होंने जो है विरोध किया है और और समलैंगिकता को कानूनी रूप से उन्होंने जो है जो है उन, उसको उसको जो है अमान्य कर दिया है। वो इसीलिए क्योंकि वो वो चाहते हैं कि आदमी औरत जो है वही शादी करें और आदमी औरत जो है शादी करके बच्चे बनाएँ, क्योंकि रूस में अगर आबादी नहीं रहेगी तो उस देश को संभालना मुश्किल हो जाएगा। और रूस के सामने काफ़ी चुनौतियाँ हैं, काफ़ी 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 चुनौतियाँ हैं, काफ़ी चुनौतियाँ हैं रूस में, है ना? अब आपको मानना चाहिए आपको, जितनी बड़ी ज़मीन है उसको संभालने के लिए जो आबादी चाहिए, जो क्वालिटी चाहिए, जो एक जो फैमिली सिस्टम चाहिए, जो पहले था सोवियत यूनियन के ज़माने में जब अमेरिकी अमेरिकी बाजारवाद से दूर थे वो, तो वो भारत की जो फैमिली फ़िल्में थी, जो भारत की जो पारिवारिक फ़िल्में थी, वही देखते थे, उसी को एंजॉय करते थे और वो अपने अपने जो हैं अपने परिवार के साथ खुश रहते थे। और उस दौरान जो है वो काफ़ी उन्होंने तकनीकी जो है प्रगति भी की और दुनिया भर में छाए भी रहे और टेक्नोलॉजी में वो हर टेक्नोलॉजी में आगे थे, चाहे स्पेस हो, चाहे न्यूक्लियर हो, चाहे डिफेंस हो, चाहे कुछ भी हो, वो हर चीज़ में आगे थे, है ना? लेकिन जब अमेरिकी बाजारों के पंजे पंजे में आ गए तो युवाओं को भटका दिया गया, युवा जो है वो फिर लपड़ झपड़ में लग गए। तो अब जो है बच्चे पैदा करना जो है, नए बच्चे कहाँ से आएँगे और जो आबादी बूढ़ी होती जा रही है उसको कैसे पाला पोसा जाएगा, कौन उनका ख्याल रखेगा, और वो भी इतने इतने बड़ी ज़मीन में, है ना, जहाँ आबादी का घनत्व नहीं है। कहीं आबादी का घनत्व रहता है तो आप सोचते हैं कि चलो ठीक है, यहाँ पर जो है व्यवस्था कर देते हैं और यहाँ पर खपत इतनी रहेगी कि जो भी हमने निवेश किया है वो वापस आ जाएगा। लेकिन अब अब अगर दो दो लोग हैं, एक शहर में दो लोग हैं, दूसरे गाँव में दो लोग हैं, फिर तीसरे गाँव में दो लोग हैं, तो उनके लिए आप क्या पाइपलाइन बिछाओगे, तो वो तो कॉस्ट इफ़ेक्टिव नहीं पड़ेगा ना, वो कॉस्ट इफ़ेक्टिव नहीं पड़ेगा। अगर अगर प्रति प्रति गाँव जो है दो ही लोग, तीन लोग, पाँच लोग, दस लोग हैं, दस एक हज़ार लोग हैं, है ना, तो उनके लिए आप रेल लाइन बिछाओगे तो रेल लाइन बिछाने का और कब तक वो निवेश जो आपने किया है वो कब तक वापस आएगा? भाई दिल्ली में मेट्रो चलाते हो आप तो दिल्ली में यह है कि घनत्व तो बहुत ज़्यादा है, दिल्ली में आबादी का घनत्व तो बहुत ज़्यादा है, तो आपको मालूम है कि अगर हमने मेट्रो में निवेश किया तो ये निवेश हमको पाँच साल में पूरा हमको वापस मिल जाएगा। अगर हमने हमने सौ रुपये लगाए हैं तो वो सौ रुपये जो हैं वो जल्दी से जल्दी हमको वापस मिल जाएँगे, क्योंकि लोग उतने बड़े पैमाने पर हैं वहाँ पर कि वो इस सेवा का इस्तेमाल करेंगे, कभी ज़रूरत के हिसाब से करेंगे, कोई रोज़ करेगा, कोई कोई शौक से करेगा, कोई मजबूरी में करेगा, किसी को सस्ता लगेगा, किसी को आसा, आसानी होगी। तो इतने संख्या में लोग हैं कि जब वो टिकट खरीदेंगे तो आपका जो निवेश किया पैसा है वो आपके पास लौट के आ जाएगा। इसलिए दिल्ली मेट्रो, हैदराबाद मेट्रो, मुंबई मेट्रो जो है वो प्रॉफिटेबल है, वहाँ पर पैसा आता है, वहाँ सरकार पैसा लगा सकती है, कोई प्राइवेट को बोलेंगे तो वो भी पैसा लगाने को तैयार हो जाएगा, क्योंकि वो देख रहा है कि यहाँ पर इतनी बड़ी आबादी है, इनको इधर उधर जाना है और ये मेट्रो में हम पैसा लगाएँगे तो अगले तीन से पाँच साल में हमको पूरा पैसा वापस मिल जाएगा। लेकिन रूस में वो बात नहीं है, रूस में तो आबादी कम है, आबादी कम है, वो भी छितराए हुए हैं, वो काफी बड़ी जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वहाँ पर फैले हुए हैं। उनके लिए आप रेल लाइन लगाओगे, अब दो लोग, दस लोग, पंद्रह लोग, बीस लोग हैं अगर, हजार लोग हैं अगर, तो उसमें से वो वो उनको अपनी जरूरत के हिसाब से वो आएँगे जाएँगे। लेकिन आपका जो पैसा लग तो लग गया ना, और आपको मेंटेन भी करना है, उसको आपको स्टाफ भी रखना है, आपका आपका उतना पैसा वापस, उतना टिकट नहीं बिक रहा है, तो इसमें आप उनके लिए कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। तो इसलिए जो है व्लादिमीर पुतिन की इन बातों को गंभीरता से लिए जाने की जरूरत है और बाकी देशों को भी सीखने की जरूरत है कि अपनी डेमोग्राफी के साथ, अपनी आबादी के साथ, अपने पारिवारिक जो हैं, जो फैमिली वैल्यूज हैं, जो फैमिली सिस्टम है, उस पर हमेशा गौर कीजिए। इसके बारे में जो है अब मैं मतलब आमतौर से आमतौर से जो सबसे क्रिटिकल प्रोजेक्ट्स होते हैं भारत में भारत में जैसे कि होता क्या है कि आ, कोई परमाणु प्रोजेक्ट है या कोई बाघों की संख्या का प्रोजेक्ट है या कोई या कोई जो है सबमरीन प्रोजेक्ट है, न्यूक्लियर सबमरीन प्रोजेक्ट है, या कोई स्पेस में कुछ नया करना है वो प्रोजेक्ट है। तो ये तमाम जो सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हैं और जो जो देश के लिए बहुत ज़रूरी हैं, इन सारे प्रोजेक्ट्स की जो मॉनिटरिंग होती है वो सीधे प्रधानमंत्री कार्यालय से होती है। कई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनके बारे में जानकारी नहीं होती है, लेकिन वो देश के लिए बहुत ही जो है हाई प्रायोरिटी होते हैं, तो प्रधानमंत्री का कार्यालय जो है वो सीधे उसको अपनी निगरानी में रखता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि भारत में जो डेमोग्राफी है, भारत में जो फैमिली सिस्टम है, भारत में जो फैमिली वैल्यूज हैं, इसको भी प्रधानमंत्री कार्यालय के अंदर जो है सीधे निगरानी में रखे जाने की जरूरत है। कोई एक सिस्टम या मैकेनिज्म बिल्डअप करने की जरूरत है, क्योंकि जो पुतिन कह रहे हैं, और पुतिन के पुतिन ही अकेले नहीं कह रहे हैं, जो पूरे जर्मनी में और पूरे फ्रांस में और पूरे यूरोप में और पूरे अमेरिका में जो है सभी लोग यही कह रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ अपनी आबादी खत्म हो चुकी है और बाहर से जो है अगर हम गेट खोलेंगे तो भड़बड़ा के लोग आएँगे और हम ही अल्पसंख्यक हो जाएँगे, है ना। तो हमको जो है कंट्रोल्ड माइग्रेशन चाहिए और हमको स्किल्ड माइग्रेशन चाहिए, जो पढ़े लिखे लोग हों, जो काम के लोग हों, वही हमको चाहिए और बाकी जो है लत्तू फत्तू हमको नहीं चाहिए, है ना। तो पुतिन भी बात जो अपनी बात कह रहे हैं वो ये खबरों में बहुत तेजी से फैली है और भारत में भी जो है मीडिया में काफी खबर हुई है, लेकिन इसकी गंभीरता को भी समझना पड़ेगा, क्योंकि वाकई में जो है रूस में अभी जो जन्म दर है वो डेढ़ है, जबकि होना चाहिए दो टू पॉइंट एक, यानी कि एक औरत जो एक रूसी औरत है, औसतन औसतन जो है एक रूसी औरत अपने पूरे जीवन काल में जो है वो डेढ़ बच्चे पैदा कर रही है। डेढ़ बच्चे कोई कैसे पैदा करेगा, लेकिन कोई एक करते होगी, कोई तीन करती होगी, तो इसलिए जो औसत आया वो डेढ़ आया, ठीक है।
औसत जो है वो दो से कम है। लेकिन अगर आपको अपनी आबादी बूढ़ी हो रही है और आपको नई आबादी चाहिए, वो बूढ़ी आबादी को भी कंट्रोल को भी जो है सेवा कर पाए और, और अर्थव्यवस्था चलती रहे और जो है वो जो है देश चलता रहे, देश की व्यवस्था चलती रहे, अगर आपको ये चाहिए तो आपको जो है वो कम से कम आबादी में 2.1 होना ही चाहिए, है ना, जन्म दर। तो अब ये देखने की ज़रूरत है कि वहाँ पर ये डेढ़ है है ना, डेढ़ भी है कि नहीं वो कौन जानता है, वो भी अलग अलग इलाकों में अलग अलग होगा, है ना। तो जैसे मान लीजिए कि पुतिन समझते होंगे कि ये जो है ईसाई इलाका है, यहाँ पर ज़्यादा होनी चाहिए जन्म दर, तो वहाँ पे कम होगा, तो ये उनकी चिंता का कारण है। तो इसी कारण से जो है वो इस तरह का बयान दे रहे हैं, जो कि ए, एक एक तरफ़ से आपको लगेगा कि ये फूहड़ बयान है है ना। आप अपने लोगों को कह रहे हैं कि आप जो है लंच ब्रेक के नाम से निकलिए और अपने पार्टनर पर जो है आप हावी हो जाइए, उस पर आप चढ़ जाइए, है ना। आप ये कह रहे हैं कि आप कॉफ़ी ब्रेक के नाम से निकलिए और अपने पार्टनर के साथ जो है कहीं कमरे में बंद हो जाइए, ये आप कह रहे हैं। लेकिन ये बयान बड़ा फूहड़ लगता है, सुनने में बड़ा भौंडा लगता है, लेकिन इसका जो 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 बात ये मीडिया उसको उठाए, इसके लिए इस तरह की बात उन्होंने कही है कि मीडिया इसको उठाएगा, मीडिया प्रचारित करेगा इसको कि भाई एक राष्ट्रपति होकर के ऐसी बात कर रहे हैं, है ना। ये उनकी मजबूरी है, ये कम्युनिकेशन उनको इस तरह से करना पड़ रहा है ताकि मीडिया जो है इसको भरपूर उठाए और समाज के अंतिम व्यक्ति तक जो है ये बात जाए, जो जो रूसी समाज है उसके अंतिम व्यक्ति तक ये बात जाए कि भाई जो जन्म दर है वो खत्म होती जाएगी तो फिर जो है बाहर से जो जो देश पे खतरा है वो मंडराता रहेगा, क्योंकि देश अगर बड़ा है तो देश की सीमाएँ भी बड़ी हैं और उन सीमाओं की सुरक्षा भी जो है बड़ी ज़िम्मेदारी बन के आती है सामने, है ना। इसके इतर जो है आपको लोग चाहिए जो मुर्गी पालन से लेके मछली पालन से लेके खेत खलियान से लेकर के और उसके अलावा जो है कुछ आवारा घूमने वाले लोग चाहिए, कुछ ऐसे लोग चाहिए जो कि जो कि जो है वो चाट पकौड़ी खाते मिले आपको, जो जो जितने ठेले में खोमचे लगे हुए हैं वहाँ का भी धंधा चलना चाहिए। और इसके अलावा जो है आपको इंजीनियर इंजीनियर डॉक्टर चाहिए, इसके अलावा जो है आपको जो है जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं उसके लिए लोग चाहिए, और इसके अलावा जो है आपको देश की सीमाओं पर खड़े होने के लिए लोग भी चाहिए, सैनिक चाहिए आपको जो जान देने के लिए तैयार हों, है ना। वो वो जो जो युवा सैनिक हैं, जो युवा आदमी है जिसने अभी तक शादी नहीं की है, जिसने बच्चे पैदा नहीं किए हैं, जिसने कि अभी तक शायद मंगनी भी नहीं हुई है, वो अपनी युवावस्था में हो सकता है कि लड़ाई करते हुए या कोई ऑपरेशन करते हुए जो है कोई मिलिट्री ऑपरेशन करते हुए मर जाए, तो वैसी स्थिति में आप क्या करेंगे? वो आपको नुकसान हो गया आपके आपके समाज का। आपके समाज में वैसे ही लोग कम हैं और जो युवा हैं जो अभी परिवार बना सकता था वो भी खत्म हो गया। तो आपके सामने अब कोई चारा नहीं बचा है बजाय इसके कि आप ये कहें कि भाई जो है भाई इसके बारे में सोचो और सब लोग जो है वो अपनी आबादी बढ़ाओ। लेकिन ये भी सच है कि आपके कहने से लोग जो हैं वो लंच ब्रेक और कॉफ़ी ब्रेक में जा करके जो है वो सेक्स तो कर सकते हैं, लेकिन ये आप गारंटी नहीं ले सकते कि वो बच्चे पैदा करेंगे। बच्चे पैदा करना जो है वो जो आदमी औरत होते हैं दोनों की सहमति से और दोनों के वो रुझान ही नहीं है।
है ना? जो आप कह रहे हैं वो करेंगे ज़रूर रूसी से लोग, वो कहेंगे कि हमारे राष्ट्रपति ने कहा है तो हम करेंगे ये काम, लेकिन वो काम करेंगे लेकिन बच्चे पैदा नहीं करेंगे, ये बात को आप समझ के चलिए क्योंकि बच्चे पैदा करने के लिए जो है पूरे समाज में माहौल होना चाहिए। जब तक मुझे ये नहीं लगेगा कि बाकी समाज में सभी लोग यही काम कर रहे हैं, सभी लोग जो है बच्चे पैदा कर रहे हैं, सिर्फ़ मैं जो है अकेला अकेला बच गया हूँ, तब तक जो है लोग बच्चे पैदा नहीं करेंगे। जब सरकार की प्राथमिकता होगी कि हर शहर, हर गाँव में जो है हमने देखा कि हमने जो है ऐसी व्यवस्था बना रखी है कि जहाँ पर जो है फैमिली सिस्टम को प्रयोग को, को प्रमोट करना होगा और जो अमेरिकी बाजारवाद है, जो नंगापन जो परोसा जा रहा है टीवी और अन्य संचार माध्यमों के ज़रिए, उसको बंद करना होगा, उसमें जो है आपको प्रतिबंध लगाना होगा, है ना? आपको जो है वापस जो है जो 70-80 के दशक की फ़िल्में होती थी, बॉलीवुड की फ़िल्में होती थी, है ना? उसमें आपको जाना होगा। अगर वो आप नहीं कर पाएँगे और वर्तमान जो अमेरिकी बाजारवाद का जो है मामला, उसी को चला चलाते रहेंगे, तो लोग जो है वो परिवार नहीं बनाने वाले हैं, लोग बच्चे पैदा करने वाले नहीं हैं। इस बात को भी जो है कहीं न कहीं स्वीकारना होगा। ये बात जो है वो रूसी राष्ट्रपति जानते भी होंगे क्योंकि वो भी बहुत लंबे समय से प्रशासन देख रहे हैं। तो इसलिए उनको जानकारी तो होगी, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जो जो आखिरकार तो उन्होंने कुछ उन्हें इस इस मुद्दे पर कुछ कहना ज़रूरी है, है ना? भाई अगर लाखों लोग अगर किसी क्रिया में लिप्त होते हैं तो कम से कम कुछ हज़ार बच्चे तो पैदा होंगे। तो ये तो लॉ ऑफ़ एवरेजेस है, है ना? जब जब किसी बात को कहा जाता है तो सौ लोग ना मानते हो, दस लोग ना मानते हो, पाँच लोग तो मानेंगे। तो पाँच लोगों का ही जो है अगर उनके कहने से अगर आबादी बढ़ जाती है तो उसमें भी क्या बुरा है, इसलिए उन्होंने ये बात कह दी होगी। लेकिन उनको मालूम है कि वर्तमान जो परिदृश्य है, वर्तमान जो वैश्वीकरण का जो मुद्दा है, उसमें जो है हालात ऐसे नहीं है कि लोग अपने लोग इतने आश्वस्त हों कि वो जो है वो अच्छा एक और बात बताना चाहता हूँ आपको, आप आपको सुनिएगा, जब जब प्रधानमंत्री मोदी जो हैं जब मॉस्को गए थे अभी हाल में जुलाई में, है ना? तो वहाँ पर जो है वो सोफा पर जो है दोनों आमने-सामने बैठे हुए हैं और जो है पुतिन पुतिन पहले जो है कुछ कह रहे हैं अपनी बात को, अपने इंट्रोडक्टरी रिमार्क में कुछ कह रहे हैं और उनके बगल में एक महिला बैठी है जो कि उसको हिंदी में अनुवाद कर रही है। तो उसमें भी इस बात का ज़िक्र आया था और पुतिन ने इस बात को नोट किया था। पुतिन ने इस बात को नोट किया था कि आपके यहाँ भारत में जो है वो इतने बच्चे पैदा हो रहे हैं, है ना? पुतिन के पुतिन के समझिए कि कितना कितना ज़रूरी मुद्दा है आबादी। पुतिन ने इस बात को नोट किया था कि आपके यहाँ जो है इतनी संख्या में बच्चे पैदा हो रहे हैं, इसका मतलब ये है, वो ये कह रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपके यहाँ लोग अभी तक आशान्वित हैं कि सरकार जो है वो उनका ख्याल रखेगी, उनके परिवार का ख्याल रखेगी, उनके बच्चों के लिए अच्छा भविष्य दे पाएगी। इसलिए जो है जो है परिवार इसलिए जो है वहाँ आपके यहाँ के लोग जो हैं वो परिवार बना रहे हैं, शादी कर रहे हैं और बच्चे पैदा कर रहे हैं, है ना? तो ये बात उन्होंने नोट की थी। तो ये बयान और वो बयान को आप अलग-अलग देख अलग-अलग मत देखिए, है ना? तो ये बयान जो है एक एक रूप में आपको लग सकता है कि हास्यास्पद है और जो है मजाकिया है और ये क्या कह रहे हैं। लेकिन उनके लिए कहना ज़रूरी है और इसी रूप में कहना ज़रूरी है ताकि जो है मीडिया इसको गंभीरता से ले और मीडिया इसको काफ़ी प्रखरता से छापे और उसके बाद जो है फिर जो है मामला जो है वो जो है कहीं किसी हद तक तो बात पहुँचे। और दूसरी बात ये भी ये भी जानते होंगे वो कि उनके कहने से लोग बच्चे पैदा नहीं करेंगे, भले उनके कहने से सेक्स करें, लेकिन बच्चे पैदा नहीं करेंगे जब तक कि वैसा माहौल उनको नहीं मिलेगा।